स्वागत है आपका नए एपिसोड में EXAMVAT के। और आज EXAMVAT में हिंदी साहित्य से संबंधित जो मैं आपको वीडियोस देने वाली थी उसमें मैंने सो, सोचा है कि अलग-अलग रचनाकारों से संबंधित क्यों ना वीडियोस लाए जाएं, क्योंकि आप चाहे यूजी की पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे आप पीजी की पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे आप यूजी का एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं, या फिर चाहे आप पीजी के एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं, और या फिर आप JRF या फिर ph.d के एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं, इन सभी की तैयारियों में, इन सभी में एक चीज़ कॉमन है, वो ये है कि हिंदी साहित्य के जो रचनाकार हैं उन रचनाकारों के बारे में आपको पता होना चाहिए, उन्होंने क्या लिखा है, कब लिखा है, कब उनकी पैदाइश हुई, कौन से विचारधारा से वो संबंध रखते हैं। ये सारी चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं इन सभी एग्ज़ाम्स के लिए। तो मैंने सोचा क्यों ना एक कॉमन चीज़ लाई जाए जिससे आप अगर यूजी की पढ़ाई कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए वैल्यूएबल हो, पीजी की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण हो, ये सारी ये रचनाकार महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि JRF या ph.d किसी की भी तैयारी कर रही हैं, सभी के लिए ये वीडियो अवेलेबल होगी, सभी के लिए ये वीडियो इम्पॉर्टेंट होगी जो भी हिंदी साहित्य से संबंधित है। तो इसीलिए मैंने एक पहल की है कि मैं अब से रचनाकारों पर वीडियोस लाया करूंगी यूट्यूब पे EXAMVAT के ऑफिशियल चैनल पे, जिस पे ये वीडियो अपलोड हो रही है, इस पे और बाकी जो इसके दूसरे चार चैनल हैं उनमें से किसी पे भी ये वीडियोस लगातार आ सकती हैं। हफ्ते में कम से कम चार वीडियोस आपको इस पे मिलेंगी और समय होगा चार बजे, फोर पी एम। टाइम फिक्स है, आप ये टाइम चाहे तो अपने कैलेंडर में सेव कर लीजिए। इस टाइम पे आपको हफ्ते में चार दिन रचनाकारों से संबंधित वीडियोस मिला करेंगी आपसे, तो जुड़े रहें हमारे साथ ताकि आपको समय पर ये वीडियोस मिल सके। आज क्योंकि पहला दिन है तो मैं अपने जो सबसे ज़्यादा मेरे पसंदीदा युग रहा है साहित्य में, कवियों कविताओं में, मैं उस युग से शुरू करना चाहूँगी और उस युग के जो प्रथम कवि हैं उनकी कुछ पंक्तियाँ कहूँगी। आप हो सकता है समझ जाएं उसके बाद कि ये कौन से कवि की बात कर रही हूँ मैं। हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। इसके अलावा और भी कविताएं हिंट देती हूँ आपको। अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। उम्मीद है आप समझ गए होंगे मैं किन की बात कर रही हूँ। मैं यहाँ बात कर रही हूँ जयशंकर प्रसाद की। जयशंकर प्रसाद, इनके बारे में अब जब जैसे जैसे रचनाकारों के बारे में हम बात करेंगे, उनका जन्म, उनका निधन, उनकी रचनाओं और उनके रचना काल के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं जयशंकर प्रसाद की जो पैदाइश है वो 30 जनवरी 1889 में हुई है और इनका निधन हुआ था 15 नवंबर 1937 में। इनका जो निधन था वो बीमारी के कारण हुआ था, लेकिन अपने पूरे जीवन काल में इन्होंने बहुत सारी रचनाएं की हैं, बहुत कुछ लिखा है, जिसकी वजह से इनका साहित्य में एक बड़ा नाम हुआ है। आप जानते होंगे, अगर आपने थोड़ा सा भी साहित्य पढ़ा है तो आप छायावादी नाम से, chhayavad yug से आ, जान के जानकार होंगे। आप जानते होंगे chhayavad yug क्या था, क्यों था। अगर नहीं भी जानते तो उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे आगे चल के। तो chhayavaadi yug के प्रवर्तक कवियों में से ये एक हैं, प्रथम कवि हैं माना जाता है और ज़्यादातर विद्वान मानते हैं कि जयशंकर प्रसाद ही chhayavaadi yug के प्रवर्तक हैं। हालांकि इससे पहले भी, chhayavaadi yug से पहले श्रीधर पाठक ने जब रचनाएं करनी शुरू की थी तो उन्होंने बहुत स्वच्छंद कविताएं लिखनी शुरू की थी और उसके बाद जयशंकर प्रसाद का समय आता है तो इन्होंने जिस तरह की कविताएं लिखी वहाँ से chhayavaadi yug का प्रवर्तन माना जाता है। chhayavaadi yug के चार प्रमुख स्तंभ हैं, जिनमें से एक जयशंकर प्रसाद है। ये हिंदी के बड़े कवि हैं, नाटककार हैं, कहानीकार हैं, उपन्यासकार हैं, निबंधकार हैं, निबंध लेखक हैं और इसके अलावा भी इन्होंने कई तरह के काम किए, जैसे अनुवाद के क्षेत्र में इन्होंने थोड़ा बहुत काम किया है, समालोचना की है, बहुत सारे काम किए हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ कवि के रूप में जाने गए हैं, ये उपन्यासकार भी हैं, कहानीकार भी हैं, नाटककार भी हैं, निबंधकार भी हैं। खास तौर से जो इनकी पहचान है वो एक कवि और एक नाटककार के रूप में ज़्यादा है। ये chhayavaadi yug के प्रवर्तक कवियों में से एक है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। प्रारंभिक रचनाएं जो हैं इनकी, वो कलाधर नाम से इन्होंने लिखना शुरू किया था, क्योंकि जिस समय ये लिख रहे थे 1918 के आसपास, जब इन्होंने पहला अपना छायावादी कविता लिखी थी इन्होंने, उससे पहले से लिख रहे थे, 1901 के आसपास से इनका लेखन कार्य शुरू हो गया था। तो इस समय ब्रज भाषा का बहुत ज़्यादा प्रभाव था और ब्रज भाषा में कविताएं लिखी जा रही थी। तो इनकी भी शुरुआती कविताएं जो हैं वो ब्रज भाषा में, खड़ी बोली में नहीं हैं। तो ब्रज भाषा में जो कविताएं ये लिखते थे वो कलाधर नाम से लिखते थे और कई सारे उस समय की चर्चित पत्र पत्रिकाओं में इन्होंने प्रकाशित करवाया है, जैसे कि भारतेंदु नामक जो पत्रिका है उसमें इन्होंने अपनी कविताएं प्रकाशित करवाई हैं। 1909 में इंदु में, इंदु जो पत्रिका है उसमें उनकी कविता संग्रह प्रेम पथिक प्रकाशित हुई थी। तो ये महत्वपूर्ण कविता संग्रह था इनका। और 1918 में झरना का प्रकाशन हुआ। झरना में कई सारी ब्रजभाषा की कविताएं थीं और कई सारी खड़ी बोली कविताएं थीं। और झरना से ही माना जाता है कि इनके chhayavaadi yug का शुरुआत होता है। झरना में ही पहली छायावादी कविता इनकी प्राप्त होती है।
आगे देख लेते हैं, इनकी कविता संग्रहों पे बात कर लेते हैं, कौन-कौन सी कविता संग्रह थी, इन्होंने क्या-क्या लिखा था, कौन-कौन से कविताएं हैं और कहाँ से सवाल आते हैं, ये सब डिस्कस कर लेते हैं। तो इनकी जो इम्पोर्टेंट कविताएं हैं सिर्फ उन्हीं का नाम यहाँ पे मैंने लिखा है, सबका नाम नहीं लिखा है, जो परीक्षाओं में ज़्यादातर पूछा जाता है, क्योंकि वैसे तो इन्होंने बहुत सारी कविताएं लिखी हैं पर ज़्यादातर ब्रज भाषा में थी, तो शुरुआती कविताएं। तो हम बाद की कविताओं पे आते हैं। झरना के अलावा उससे पहले जो कविताएं हैं जो जिनके नाम याद होना हमें ज़रूरी है, उनमें से एक है उर्वशी, जो कि 1909 में प्रकाशित हुई थी। दूसरा है कानन कुसुम, जो कि 1913 में प्रकाशित हुई थी। फिर है प्रेम पथिक, ये भी 1913 में प्रकाशित हुई थी। चित्राधार 1918 में प्रकाशित हुई थी। झरना, इसकी चर्चा हम पहले कर ही चुके हैं, 1918 में प्रकाशित हुई थी। आंसू 1925 में प्रकाशित हुआ। लहर 1933 में, और कामायनी जो कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण समझी जाती है वो 1936 1936 में प्रकाशित हुई थी। आपको इन सब के नाम तो याद होने चाहिए, पर महत्व महत्वपूर्ण रूप से आपको इन चारों के नाम याद होने चाहिए। ज़्यादातर जो सवाल आते हैं, जैसे क्रम से लगाने का जो सवाल आता है कि निम्नलिखित कविताओं को क्रम से लगाइए या काव्य संग्रहों को क्रम से लगाइए, या जयशंकर प्रसाद के निम्नलिखित काव्य संग्रहों को क्रम, क्रम से लगाइए, तो उसमें ज़्यादातर ये चारों पूछे जाते हैं उल्टा करके, और आपको बताना होता है। तो आपको इनके सन के साथ ये याद होनी चाहिए ताकि आप क्रम से वहाँ पे लगा सकें इसको, ठीक है। कवि के रूप में ये बहुत ज़्यादा फेमस हुए थे जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद की जो कविताएं हैं उनमें एक बहुत विशेषता ये है कि क्योंकि chhayavaadi yug की कविताएं थी तो प्रकृति से निकटता, व्यक्तिवाद इसमें बहुत ज़्यादा देखने को मिला था। एक बार का वाक्य फेमस है बहुत ज़्यादा कि एक लेखक ने जयशंकर प्रसाद को कहा था अपनी आत्मकथा लिखने के लिए और कहा था विस्तार से लिखिए, बड़ी बड़ी कथा लिखिए, तो उन्होंने उस पर एक कविता लिखी थी पूरी, आत्मकथ्य नाम से वो प्रकाशित हुई थी। तो उसमें एक लाइन है, उन्होंने लिखा था इस पर कि छोटी सी जीवन की कैसी बड़ी कथाएं आज कहूँ, क्या यह अच्छा नहीं कि औरों की सुनता मैं मौन रहूँ। तो इस तरह से उन्होंने कविताएं लिखी हैं, इस तरह की इनकी कविताएं हैं। आगे जाते हैं, कविताओं से आगे बढ़ते हैं। इनकी कहानी संग्रह भी प्रकाशित हुए हैं, जिनमें से पांच प्रमुख हैं। छाया 1912 में प्रकाशित हुआ था, प्रतिध्वनि 1926 में, आकाशदीप उन्नीस सौ उनतीस में, आंधी 1931 में और इंद्रजाल 1936 में। तो आपको इन पांचों के नाम भी ज्ञात होने चाहिए। आकाशदीप बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है और दिल्ली यूनिवर्सिटी के तो सिलेबस में भी आकाशदीप कहानी है, मतलब आकाशदीप संग्रह से आकाशदीप नामक कहानी है, दिल्ली के डीयू के यूजी वाले सेक्शन में, शायद फर्स्ट या सेकंड सेमेस्टर में ही है ये। तो ये ये बहुत प्रमुख है। आपको इन सबके नाम याद होने चाहिए, सन के साथ याद होने चाहिए। इससे पहले जो मैंने वीडियो डाली है एक, जिसमें मैंने आपको क्रम बता रखा है किस तरह से आप अगर ज़्यादा रचनाएं हैं किसी रचनाकार की तो किस तरह से याद कर सकते हैं, आप वो वीडियो EXAMVAT के पीजी वाले, पीजी CUET EXAMVAT वाले चैनल पे जाके वो वीडियो आप देख सकते हैं, ताकि आपको पता चल जाए कि अगर आपको ये याद नहीं हो रहा है ऐसे तो इसका कोई क्रम बना लें, कोई तरीका ईजाद कर लें जिससे ये याद हो जाए। आगे जाते हैं इनके उपन्यास देखते हैं। अब उपन्यास तीन ही हैं इनके, कंकाल, तितली और इरावती। कंकाल जो है वो उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुई है, तितली 1934 1934 में और इरावती 1938 में। तो आपको इन तीनों के नाम ज्ञात होने चाहिए। सन के साथ ज्ञात रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये है इनके उपन्यास। फिर आते हैं इनके नाटक और एकांकी पे, क्योंकि कविताओं के बाद जो सबसे ज़्यादा इन्होंने लिखा है वो यही है नाटक, बल्कि कविताओं से भी अधिक इनके नाटक एकांकी प्रकाशित हुए हैं। तो इनका इनकी बहुत लंबी श्रृंखला है, इसको याद करने के लिए आपको वो तरीका अपनाना ही पड़ेगा। तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चाहते हो उससे या फिर CUET PG वाले चैनल पे जाके आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने भारतेंदु और छाया वो भारतेंदु और तार सप्तक का याद करवाया था, उस पैटर्न से आप अपना कुछ फॉर्मूला ईजाद कर सकते हैं और वो याद कर सकते हैं। इसमें देखते हैं उर्वशी जो है वो चंपू नाटक है, मतलब एकांकी है 1909 की, सज्जन 1910 की है। इन्हें पहल इसे पहला नाटक माना जाता है जयशंकर प्रसाद का। तो अगर अगर प्रश्न आता है कि जयशंकर प्रसाद का प्रथम नाटक कौन सा है तो सज्जन, ठीक है। कल्याणी परिणय कल्याणी परिणय है जो 1912 में प्रकाशित हुई थी और ये बाद में दोबारा से चंद्रगुप्त नामक नाम से प्रकाशित हुई थी 1931 में। तो अगर आपसे पूछा जाए कि चंद्रगुप्त नामक नाटक का प्रथम प्रकाशन किस नाम से हुआ था तो कल्याणी परिणय, आपको ये ध्यान रहना है रखना है। फिर है प्रायश्चित, राज्यश्री, विशाख, आज़ाद शत्रु, जन्मेजय का नागयज्ञ, कामना, स्कंदगुप्त, एक बूंद, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी और अग्निमित्र, ठीक है। तो आपको ये नाम याद रखने हैं। इनमें से खास तौर से जो प्रमुख है वो बताती हूँ। राजश्री, आजाद शत्रु, जन्मेजय का नागयज्ञ, स्कंदगुप्त, एक घूंट, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, ये सारी आपको याद होनी ही चाहिए क्योंकि इनमें से घुमा फिराकर प्रश्न अक्सर आता है, चाहे आप यूजी लेवल का एग्ज़ाम दें, पीजी का दें या JRF और ph.d का एंट्रेंस दें, इस कहीं ना कहीं ज़रूर ये सवाल आता है। तो आपको ये ध्यान रखने हैं इनके नाटकों के नाम, और सन के साथ ध्यान रखेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अन्य प्रश्नों को हल करने में वो मदद करेगा।
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, इनके निबंध और इन्हें कौन सा सम्मान मिला है वो देख लेते हैं। जो इनका निबंध है वो है काव्य और कला तथा अन्य निबंध, इस नाम से इनकी किताब प्रकाशित हुई थी, निबंधों की किताब। ये उन्नीस सौ उनतालीस में प्रकाशित हुई थी। ठीक है, तो आपको ये सन और ये नाम याद रखना है कि ये किताब, ये निबंध की किताब है और किसकी है, जयशंकर प्रसाद की। इन्हें आ, मंगला प्रसाद पारितोषिक सम्मान मिला हुआ है किस आ, किस पुस्तक के लिए, अपनी कामायनी पुस्तक के लिए। कामायनी जो काव्य संग्रह इनका उसके लिए मिला है। कामायनी को इनका सबसे बड़ा सक्सेस माना जाता है। जो कामायनी काव्य संग्रह है या फिर चंद्रगुप्त और ध्रुव स्वामी जैसे नाटक है वो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध हुए हैं जयशंकर प्रसाद के। तो इनको अगर आप पढ़ते हैं तो वो भी अच्छा रहेगा, क्योंकि कई बार चंद्रगुप्त में के बीच से या फिर ध्रुव स्वामी जैसे नाटकों के बीच में से या फिर कामायनी के कोई काव्य पंक्ति दे दी जाती है और पूछ लिया जाता है ये किस सर्ग से संबंधित है। तो इस तरह के सवालों पर भी आपको ध्यान रखना है। ये जयशंकर प्रसाद का पूरा पोर्शन था, इसको हम समाप्त कर चुके हैं। इसमें से कहाँ कहाँ से इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं वो सब मैंने आपको बताए हैं, फिर से एक बार बता देती हूँ। कविताओं के क्रम आपको ध्यान रखने हैं। इसके अलावा कविता हो सके तो कामायनी कवि, कामायनी नामक काव्य संग्रह ज़रूर पढ़ लें। कौन से सर्ग में कौन से पंक्तियाँ हैं ये ध्यान रखें, क्योंकि इसमें से सवाल आता है अक्सर, खासतौर से पीजी लेवल के एंट्रेंस में और ph.d लेवल के एंट्रेंस में तो आ ही सकता है। यूजी में संभवतः नहीं आता है क्योंकि ये थोड़ा कठिन हो जाता है, पूरी कामायनी यूजी लेवल के स्टूडेंट्स नहीं पढ़ते हैं। तो पीजी लेवल का एंट्रेंस दे रहे हैं या JRF और ph.d की तैयारी करें तो उसमें ज़रूर आप ध्यान रखें इस चीज़ का कि आप ये पढ़ के जाएँ कामायनी नामक पूरी काव्य संग्रह। इसके अलावा चंद्रगुप्त नाटक, ध्रुव स्वामी नाटक पढ़ लें और सबका क्रम जो मैंने अभी बताया वो सब आप ज़रूर ध्यान रखें। कौन सी कहानी, कौन नाटक पहले किस नाम से प्रकाशित हुआ या कौन सी कविता कब प्रकाशित हुई, ये ध्यान रखना है आपको। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले रचनाकार के साथ, तब तक जुड़े रहें हमारे साथ। उम्मीद है आपको ये वीडियो, ये पहल अच्छी लगी होगी। कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा और इसमें क्या-क्या सुधार करना चाहिए जिससे आप लोगों का और भला हो सके और हमारी भी और प्रैक्टिस हो, ताकि हमें पता चल सके स्टूडेंट्स को और क्या-क्या चाहिए। तो ज़रूर कमेंट करें, जुड़े हमारे साथ, EXAMVAT के साथ जुड़ें। तब तक अपना ध्यान रखें और पढ़ते रहें।